हेलो फ्रेंड तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे गीजर का प्रैक्टिकल कनेक्शन अब मैंने अल्रेडी दो वीडियो अपलोड कर दिया है तो आप मेरे चैनल पे जाके उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं एक में मैंने AutoCut और Temperature Switch का बारे में एक्स्प्रेंग किया है और दूसरे वीडियो में मैंने पूरा डिटेल कनेक्शन डिटेल में बताया है और जो मैंने वहाँ पर AutoCut आपको दिखाया था वो एक Live In वाला था और Live Out वाला था यहां पर क्या है लाइव नीटरल दोनो in होंगे और लाइव नीटरल दोनो out होंगे यहां पर आपको लिखा मिल जाएगा लाइव और नीटरल तो इससे आपको जियादा टेंसर लेन की चलबत नहीं है जहां पर live लिखा हुआ, live connect कर देना जहां neutral पर लिखा है, तो neutral connect कर देना फिर live, फिर neutral out ले लेना ठीक है, तो अब आई ये से connection देखते है तो ये live तार था फिर ही वहाँ से एक live तार आया हुआ है ये live तार आपका गया है, temperature switch को फिर temperature switch से ये live निकल के कहां जाएगा आपका hitting element को ठीक है, ये hitting element को गया हुआ है फिर neutral तार आया हुआ है neutral जो आपका main supplies आया हुआ है फिर neutral ये तार निकल के ये आपका कहां जाएगा, directly चला जाएगा hitting element को ठीक है और उसके बाद जो earthing है वो उसका body पर लगा है जैसा कि आप देख सकते हैं और ये आपके पास temperature sensing tip है ठीक है, तो एक auto cut का होता है और एक आपका temperature switch का होता है तो ये हमने insert किया है auto cut का अब हम इसके बाद temperature switch का भी insert कर देंगे तो एक साथ दुनों insert नहीं होगा पहले आपको एक insert करना पड़ेगा फिर उसके बाद दूसरा भी insert करना पड़ेगा ठीक है, ये just मैंने आपको so किया है ताकि जब भी आपका water का temperature increase करें तो उसके बाद ये sense करके आपका auto cut कर दे ठीक है, ये temperature switch को operate करा दे तो इससे क्या होगा कि आपकी पानी automatically जब hit हो जाएगी तो off हो जाएगी otherwise electricity ज़्यादा consume होगी ठीक है, पानी को पूरा boil होगा तो और ओ condition ठीक भी नहीं है तो आप देख सकते हैं कि इतना ही सारा connection होता है आप ये जो yellow yellow देख रहे होगे ये आपका foam होता है, ठीक है ये क्या करता है, heat को insulate करता है तो जो अंदर का heat है वो बाहर जाके plastic body पे नहीं आता है जिसके चलते हो, plastic body melt ना हो ठीक है, और आपका heat का losses ना हो, ने तो heat का losses होगा तो water फिर से ठंडा हो जाएगा और फिर से आपको hot करना पड़ जाएगा ठीक है तो बार बार hot होगा तो आपकी electricity जागा consume होगी तो उसके लिए दिया गया है और यहाँ पर आप दोनों आप देख सकते हैं red वाला, ये hot water के लिए है blue वाला cold water के लिए है तो ये in होगा cold water और hot water बहार मिकलेगा